Hey guys, welcome back to Hunger Food Kitchen. और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप ये टेस्टी सा जो दिख रहा है आपको अंडे का भुर्जी कैसे बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैंने दो चम्मच तेल ले लिया है और आपको टेस्ट एनहेंसर के लिए इस पर दो चम्मच घी भी ले लेना है। अगर घी नहीं है तो आप बटर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ जीरा डाल दिया है। उसके बाद मैंने एक प्याज जो था उसको बारीक काट लिया है और यहाँ हम अच्छे से जीरा और प्याज को जो है वो मिक्स कर देंगे। और जैसे ही प्याज जो है वो ट्रांसलूसेंट हो जाएगा थोड़ा सा, तो हम यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पसंद है अदरक लहसुन तो आप स्किप कर सकते हैं, बाकी ये बहुत अच्छा टेस्ट देता है इसमें। तो ये मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और हम अदरक लहसुन को प्याज के साथ कुछ सेकंड्स के लिए फिफ्टी सिक्सटी सेकंड्स के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ आधी चम्मच हल्दी ले ली है, एक चम्मच मिर्च ले लिया है और डेढ़ चम्मच जो है धनिया पाउडर ले लिया है। बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं डालना है। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाले को जो है प्याज के साथ अच्छे से भूनेंगे, करीब एक मिनट के लिए कम लौ में हम छोड़ देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ऑयल जो है पूरा प्याज से सेपरेट हो गया था। यहाँ पे एक मिनट हो चुका है। आप फिर उसके बाद हम इसमें मैंने एक छोटा सा टमाटर ले लिया था, उसको बारीक काट लिया है। फिर दो हरे मिर्च को छोटे-छोटा काट लिया था, ये मैंने इस पर डाल दिया है। इसके बाद मैं इस पर, ताकि हमारा टमाटर आसानी से गल जाए, इसलिए मैं यहाँ पर नमक डाल लूँगी। नमक थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि अंडे में जो है अगर थोड़ा भी नमक ज़्यादा हो जाता है तो बहुत टेस्ट ख़राब देता है। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और दो से तीन मिनट हम आराम से भूनेंगे इन्हें जब तक ऑयल जो है मसाले से सेपरेट नहीं हो जाता। और जैसे ये एक साइड सेपरेट हो जाए, मैं एक साइड कर दूँगी इन मसालों को। और यहाँ मैंने तीन अंडे ले लिए थे जिसे मैंने फेंट लिया है और उसके बाद मैंने जो एक साइड छोड़ रखा था उस साइड में डालूँगी और गैस का लौ यहाँ पे अब मैं मीडियम कर दूँगी। उसके बाद मैं मसाला जो हमने बनाया था प्याज टमाटर का, उसके साथ अंडे को मैं मिक्स करूँगी। आप ये ध्यान रखिएगा कि आप यहाँ पे छोड़िएगा नहीं, कंटिन्यू चम्मच को चलाते रहिएगा जब तक आपके जो है अंडे और जो मसाले हैं वो अलग-अलग नहीं हो जाते, मतलब एक साथ मिक्स होके वो भुर्जी जैसे नहीं बन जाते। ये देखिए ऐसे। उसके बाद मैंने यहाँ धनिया पत्ती डाल दी है और फिर हम धनिया पत्ती को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हमारा टेस्टी सा जो है egg bhurji बनकर तैयार हो गया है। ये आप दाल चावल के साथ भी बना सकते हैं और मैं तो प्रेफर करती हूँ पराठे के साथ। पराठे में क्या करते हैं, पराठा लीजिए और बीच में ये egg bhurji डाल दीजिए और पराठे का जो है रोल बना के खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप ये एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा।
और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.